हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? स्वागत है आप लोगों का मेरे ब्लॉग में। तो बस सुबह से मैंने अपना वीडियो शुरू किया है, गुड़िया को स्कूल भेजा अभी और उसके जाने के बाद मैं अपने कामों में लग गई हूँ। तो बस झाड़ू लगानी थी तो मैं आज ये रैक ठीक करूँगी क्योंकि इसमें ना रेत मिट्टी सी ज़्यादा हो रही थी। तो मैं दो तीन दिन से इसे सोच रही थी साफ़ कर दूँ, फिर आज झाड़ू लगाने से पहले मैं ये काम लेके बैठ गई। सारी मैंने गुड़िया के स्लीपर जूते जो भी थे वो निकाले और रैक को साफ़ कर दूँगी। इसमें जितनी भी रेत जमी हुई है ना वो सारी निकाल के अच्छे से साफ़ करके फिर से दोबारा इसमें सेट करके रख दूँगी। तो ये चीज़ें ऐसी होती है जो हम कभी-कभी ध्यान जाता है इन चीज़ों पे और ये भी साफ़ कर देनी चाहिए क्योंकि इसमें जो भी अपने स्लीपर वगैरह जूते चप्पल जो भी रखते हैं ना हम, तो उस पर धूल भी जमती रहती है धीरे धीरे। और नए जूते चप्पल अगर हम यूज ना करें ना तो काफ़ी टाइम नए रखे रखे भी ऐसे लगने लगते हैं जैसे कि पुराने हो गए हो। तो ये मैंने अच्छे से साफ़ क्लीन करके और दोबारा लगा दिए, अच्छे से रेत मट्टी झाड़ के गुड़िया की रैक साफ़ कर दी। और झाड़ू लगानी है अभी, बेडशीट ठीक करनी है, इसे अच्छे से बिछा दूंगी। और सोफे पे ये अपना काम कर रहे थे ना बैठ के, तो इसे ऐसे ही टेढ़ा करके फिर कर लेते हैं क्योंकि वो ना अंदर की तरफ रखा, वो काम करने में कंफर्टेबल नहीं होते, तो इसे थोड़ा सा खिसका लेते हैं। तो ये फिर जब मैं झाड़ू लगाती हूँ तो मुझे ठीक करना पड़ता है। तो सोफ़ा भी मैंने ठीक कर दिया और बेडशीट बिछा देती हूँ अभी। और झाड़ू वगैरह लगानी है जो कि अभी कुछ भी काम नहीं हुआ, बस गुड़िया को भेजने के बाद मैं नहा के आई और उसके बाद अपने काम में लग गई थी। हाँ, तो आज क्या हुआ, मैं आज की बात आप लोगों को बताती हूँ क्योंकि कल गुड़िया स्कूल गई थी ना तो गुड़िया के पापा छोड़ने गए थे। आज उसकी गाड़ी लगवा दी तो गुड़िया को नीचे छोड़ने के लिए मुझे जाना था। तो इनके पापा ने कहा आज फर्स्ट टाइम है ना, तो वो वैसे तो नीचे खड़े हैं गाड़ी वाले भैया, पर फिर भी तुम फ़ोन ले जाओ, कई बार अगर होता ना वो टाइम पे नहीं आएगा तो कॉल कर लेना एक। तो मैंने गुड़िया को बोल दिया ठीक है गुड़िया तू ले आ, और गुड़िया नीचे लेके फ़ोन उतर गई और फिर पहले ही लेट हो रही थी आज, और फ़ोन लेके साथ में ही चली गई। मैं उसका मास्क दिलाने लगी बराबर वाली दुकान से नीचे, तो उसका वो दिलाने के बाद मुझे भी फ़ोन लेना याद नहीं रहा और गुड़िया लेके चली गई। फिर आधे रास्ते में से देने के लिए आई और मैंने उसका फ़ोन फिर ऊपर से ही ले लिया। मैंने कहा तेरे हाथ में चला गया था फ़ोन, मैं तो यहाँ पे देख रही थी। और अगर फ़ोन स्कूल में चला जाता ना तो टीचर भी ये सोचती है अनजाने में नहीं बच्चे लेके ही आए होंगे, क्योंकि बच्चों को फ़ोन की आदत बनी हुई है ना, क्योंकि काम भी ऑनलाइन क्लास भी फ़ोन से ही होती थी और बच्चे फ़ोन चलाते ही है। तो फिर गुड़िया देने आई, मम्मी मैं फ़ोन भूल गई थी, और गुड़िया रखती भी कहाँ फ़ोन को फिर। तो फिर मैंने कहा हाँ मुझे भी याद नहीं रहा था और मैं यहाँ पे आके देख रही फ़ोन कहाँ गया। तो चलिए यहाँ पे मैंने झाड़ू भी लगा ली जीने की, जीने की सारी रेत मट्टी आज मैंने देखा ना कितनी निकाली है, आप लोगों को दिख भी रही होगी, क्योंकि आज अच्छे से ना सारे मैंने जूते उसमें रैक में भी रख दिए, रैक भी साफ़ कर दिया जीने में, और वहाँ के सारे अच्छे से सेट करके लगा दिए जीने में, एक भी नहीं छोड़ा मैंने। बस गुड़िया के स्लीपर है जो कि वो स्कूल से आने के बाद यूज करती है, जो डेली यूज़ की चप्पलें होती है ना, वो तो मैं नीचे ही रख लेती हूँ, क्योंकि ऊपर बार बार में चढ़ नहीं सकते ना लेने के लिए। और जो चीज़ें यूज़ नहीं होती, जितने भी मेरे जूते चप्पल है जो यूज़ नहीं होते, वो मैं रैक में रख देती हूँ और उस पर कपड़ा रख देती हूँ ताकि वो धूल मिट्टी में ना हो, पर वो फिर भी हो जाते हैं। टाइम टाइम पे उन्हें भी साफ़ करना पड़ता है, क्योंकि खुले में रखे हैं ना ऊपर धीरे धीरे धूल जम जा, जम जाती है उस पर तो बस अभी मैं नीचे काम करूँगी और तेजू पानी मांग रहा था तो इसे पानी दे देती हूँ। और पानी भी ना इसको ठंडा चाहिए होता, बहुत ठंडा पानी माँगता है ये, क्योंकि मैं इसे मिक्स भी करके देती हूँ ना तो कहता है, आंटी, बहुत ठंडा पानी दे दो, इसे ठंडे पानी की आदत बनी हुई है। तो इसे मैंने पानी दे दिया, अब करूँ। और काम भी क्या, आप लोगों को पता, काम तो होता ही रहता, पूरा दिन घर में काम ही चलता है। तो फ्रिज साफ़ करना आज इसीलिए मुझे बस काम काम हो रही है, <laughs> क्योंकि जो चीज़ एक्स्ट्रा करनी पड़ जाती है ना काम के साथ साथ तो वो लगता ही है कि काम आज बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, क्योंकि मैंने आज रैक भी साफ़ किए, सारी स्लीपर जूते जो भी थे वो सारे सेट करके रख दिए, और आज मैंने फ्रिज का भी नंबर ले लिया, क्योंकि फ्रिज भी गंदा हो रहा तो मैं इसको भी साफ़ कर दूँगी अच्छे से। और इसमें दूध भी गिर गया था और साफ़ भी करना ही था, गंदा तो हो ही रहा। फिर मैंने सुबह सुबह ये भी कर दिया कि चलो इसे भी कर देती हूँ। और ये जाली वगैरह सब मैंने निकाल दी, वो तो मैं अलग से इन्हें धो के ले आऊँगी और फ्रिज अंदर से साफ़ कर रही हूँ मैं जूने से अच्छे से। और उससे मतलब बर्तन वाले जो विम बार आती है मैं उससे ही साफ़ कर देती हूँ और बिल्कुल वाइट हो जाता है अंदर से। अगर प्रिल वगैरह होता है तो उससे कर देती हूँ। प्रिल हो या विम बार हो, लिक्विड हो, कुछ भी हो, उससे ही साफ़ करते हैं ना तो जो इस पर पीले धब्बे भी होते हैं ना वो भी छूट जाते हैं। कई बार लग जाते हैं ना सब्ज़ी वगैरह के, तो वो भी उससे अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। और जब साफ़ कर देती हूँ ना मैं, अंदर से बिल्कुल वाइट निकल जाता है मेरा फ्रिज। तो बस इसकी सफाई कर देती हूँ फटाफट से और सारा सामान मैंने निकाल के रख दिया। सब्ज़ी वगैरह भी मैंने आज धोई नहीं है, वैसे ही रख दी थी ला के फ्रिज में, वो भी निकाल के धोनी पड़ेगी। पर आज तो मैं ऐसे ही कर देती हूँ, शाम के टाइम देखूँगी फिर सब्ज़ी वगैरह निकाल के धो। और इन्होंने यहाँ पे एसी चला रखा ना, तो एसी की उमस इतनी ज़्यादा आ रही है, हीट छोड़ रहा बिल्कुल। आज तो गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है। गर्मी का ये लगा लो आप, तोड़ हो रहा बोल देते हैं ना, तो गर्मी का तोड़ हो रहा है, पूछो मत, क्योंकि मैं काम कर रही हूँ ना तो इतने पसीने आ रहे हैं बहुत ज़्यादा। तो काम तो करना ही है, बैठ तो सकते नहीं है। ये अंदर बैठे थे ना तो कह रहे तू कहाँ घूम रही है, अंदर बैठ के और मूवी चला रखी है वो देख ले। तो मैंने कहा काम करना है, पहले मैं काम करके आ जाऊँ अपना, बाद में देखूँगी, क्योंकि काम भी नहीं छोड़ सकते ना हम लोग। अगर काम पड़ा रहता और हम बैठे रहे या सो जाए तो अच्छा नहीं लगता, ध्यान काम में ही जाता रहता है। तो फिर इससे अच्छा तो यही है ना, पहले अपना काम निपटा लो, उसके बाद फ्री होके बैठो तो देखने में भी अच्छा लगता है, फिर चाहे हम टीवी देखते देखते सो भी।
और मैंने
बाथरूम में ला के धो दिया, अच्छे से धुल जाएगा यहाँ पे, खुले में बैठ के आराम से धो लूँगी तो जल्दी भी हो जाएगा। फटाफट से पानी डाल डाल के मैंने इनको धो दिया, धूप में सुखा दूँगी थोड़ी देर और फिर उसके बाद इन्हें सेट कर दूँगी।
और जब तक मैंने किचन क्लीन की ना तो मेरे ये भी सूख गए, फ्रिज का जो सामान मैंने सुखाया था बाहर, और बर्तन भी सिंक भर के हो रहे थे तो वो भी मैंने धो दिए। और उसके बाद मैं फिर ये उठा लाई कि ये भी लगा के रख देती हूँ, क्योंकि फ्रिज का सारा सामान निकला हुआ था। जब तक इन्हें सेट नहीं करूँगी तो काम कंप्लीट नहीं होगा। इसको भी लगा देती हूँ साथ के साथ। और फ्रिज बिल्कुल चमक गई है मेरी, आप लोगों को दिख भी रही होगी। इतना काफ़ी पुराना फ्रिज होके भी ये साफ़ सा लगता है ना, जब मैं इसे क्लीन कर देती हूँ तो मुझे बड़ा सही लगता है, क्योंकि इसे मैं बीच बीच में साफ़ करती रहती हूँ ना तो उसकी वजह से ये बिल्कुल वाइट निकल आता है। तो सब्जियाँ वगैरह भी मैंने इसमें टोकरी में रख दी। इस टोकरी में ना वैसे काफ़ी सामान आ जाता है, फ्रिज मेरा बेशक से छोटा पर सामान इसमें बहुत ज़्यादा आता है। तो सब्ज़ी वगैरह सब भर के रख दी और ये आम निकाल लिए मैंने, क्योंकि फिर याद नहीं रहेगी, इनको ना साथ के साथ धो के बच्चों को दे दूँगी काट के। गुड़िया तो अभी आई नहीं है, आने वाली है वो भी स्कूल से। मेरा काम भी जब तक हो जाएगा तो बस फटाफट से ये भी कर देती हूँ। आज इतना टाइम मुझे काम करने में लग गया। गुड़िया आने वाली थी, जब से मैं लगी पड़ी थी ना काम में, तो गुड़िया भी आने वाली थी और फिर मेरा काम वैसे हो गया था कंप्लीट। जब और अभी ना तेजू दरवाज़ा बजा रहा था, जो मैं एडिटिंग करती हूँ ना तो ये ज़रूर आता है। इसे यूँ लगता है आंटी कहाँ जाके बैठ गई, और कह रहा आंटी बाय करने के लिए खुलवा रहा हूँ ना मैं, पहले दरवाज़ा खोलो फिर मैं नीचे जा रहा हूँ। और इसकी वजह से ही मैं दरवाज़ा बंद करके जब एडिटिंग करती हूँ, क्योंकि मुझे पता ही आएगा तो शैतानी करेगा। वैसे ये समझने लगा, इसे मैं इशारे में बोल देती हूँ ना तेजू चुप हो जाता तो इसे पता चल जाता है आंटी अब एडिटिंग कर रही है, तो चुप हो जाता है फिर। तो अभी इसे नीचे जाना था ना, तो कह रहा गेट खोलो मैं बाय करके नीचे जा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने मशीन भी लगा दी और अभी मैं पोचा और पायदान दोनों चीज़ डाल के धो दूँगी। तो जब तक मेरे ये भी धुल जाएंगे, जितने भी पोचे थे ना मेरे, मैंने सारे डाल दिए, पायदान डाल दिए, वो भी धुल जाएंगे। तो अभी यहाँ पे बन रहा है मेरा दोपहर का खाना। ऐसा तो है नहीं कि काम काम करते रहेंगे और खाने की ज़रूरत नहीं है, <laughs> तो खाने की भी ज़रूरत है। काम करने के बाद खाना बनाना भी ज़रूरी है। तो ये मेरा लंच बन रहा है। तो लंच में मैं बना रही हूँ तोरी की सब्ज़ी। तोरी की सब्ज़ी में मैंने प्याज काट ली थी और प्याज को अच्छे से भून लेंगे। और तोरी की सब्ज़ी मैंने आप लोगों के साथ कई बार शेयर की है, पर आज मैं सूखी बनाऊंगी तोरी की सब्ज़ी, क्योंकि कई बार पानी वाली बनाती हूँ ना, आज मेरा मन था कि सूखी सी बनाती हूँ, क्योंकि क्या होता है हमारे घर में ना तोरी ज़्यादा बनती है। तो मतलब गर्मियों में ये रहता तीन चार दिन में, तीन चार दिन में तोरी ले ही आते हैं। तो मैंने सोचा हर बार तो पानी वाली बनाती हूँ मैं, आज सूखी सी बना लेती हूँ, सूखी सी खाने का मन है, तो मैंने आज ऐसे ही बनाई थी तोरी। तो टमाटर भी इसमें डाल दिए, टमाटर थोड़े से पक गए तो इसमें मैंने हल्दी डाल दी। लाल मिर्ची तो मैंने बिल्कुल नहीं डाली क्योंकि हरी मिर्च मैंने इसमें डाली है। थोड़ा सा गरम मसाला डाला और पिसा हुआ धनिया, तो यही चीज़ मैंने इसमें डाली थी। और इसे अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे और मसाले से अच्छे से पक जाएंगे तब मैं इसमें डाल दूँगी तोरी।
और हाँ तोरी को पानी डालने की तो ज़रूरत होती नहीं। तोरी, घिया, सीताफल ऐसी चीज़ होती है ये कि गैस को सिम कर दो ना तो ये सिम आँच पे भी पक जाती है बिना पानी के। तो जो भी सूखी सब्ज़ी मैं बनाती हूँ ना, उनमें पानी तो बहुत कम डालती हूँ मैं। तो बस इसे मिक्स कर लेंगे और ढक के पकने के लिए छोड़ दूँगी। और ना सूखी सूखी तोरी खाई ना मतलब पानी वाली तोरी तो हम खाते ही रहते हैं। ज़्यादा बनती भी है, मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि क्योंकि हम दोनों को ना पसंद है। तो गर्मियों में क्या होता है कि हरी सब्ज़ी के नाम पे बस घिया तोरी याद आएँगे तो घिया ये खाते नहीं है तो फिर तोरी लेके आती हूँ मैं तो इसलिए तोरी ज़्यादा बनती है। तो बस अब मैंने नमक डाल दिया, नमक मिक्स करके अच्छे से और इसे ढक के पकने के लिए। और मैंने पहन लिया ढीला सा सूट, क्योंकि वो वाला मेरा ज़्यादा टाइट हो रहा था। किचन में काम करते करते इतनी गर्मी लगती है, फिर क्या होता कि कुछ ढीला ढाला सा पहन लो तो ही मतलब चैन पड़ेगी। तो मैं चेंज करके आ गई और गैस भी मतलब साफ़ कर दी मैंने और सिम करके रख दिया, तोरी धीरे धीरे पकती रहेगी मेरी। बर्तन धोने हैं, उसके बाद बनाऊँगी मैं रोटियाँ, क्योंकि बर्तन भी साथ के साथ होते रहते हैं, चाहे कितनी भी बार साफ़ कर लो, बर्तन का तो बस पूरा दिन यही चलता है। तो बर्तन अभी से है ना, मैंने तीसरी बार धो रही हूँ मैं, दो बार धुल चुके बर्तन मेरे और ये तीसरी बार के बर्तन है, क्योंकि ये ना सुबह उठे मतलब सुबह उठे क्या, सुबह ये सो गए थे, क्योंकि रात की इनकी शिफ्ट थी, नाइट थी तो रात को मतलब पूरी रात जगे, फिर सुबह आठ बजे शिफ्ट ख़त्म हुई, सात बजे आठ बजे तो सो गए थे, उसके बाद फिर ये उठे थे ग्यारह बारह बजे। तो सुबह तो मैंने चाय बना दी थी, फिर मैंने कहा मैं नाश्ता बना देती हूँ जल्दी से, तो फिर इन्होंने कहा कि पहले चाय बना दो एक कप, फिर मैं नाश्ता करूँगा। तो फिर वो चाय के बर्तन भी थे मेरे, तो वो भी मुझे धोने थे। उससे पहले मैं एक बार धो चुकी थी सारे बर्तन, तो बस वही है, बर्तन मेरे सारे फिर दोबारा हो गए। और गुड़िया भी आ गई स्कूल से, क्योंकि ये ना आ गई थी तो तभी मेरा काम आज लेट हुआ। ये बल्कि ढाई बजे आई होगी, दो ढाई बजे, मैंने टाइम नहीं देखा, पर आज मेरा टाइम इतना काम में चला गया, क्योंकि आज मैंने सफाई की, अच्छे से झाड़ू लगाई, सारे में साफ़ सफाई करके, तो मुझे भी पता नहीं चला टाइम कब निकल गया। और गर्मी तो लगी रही थी बहुत ज़्यादा काम करते करते। तो चलिए बर्तन भी धुल गए मेरे और तोरी की सब्ज़ी भी बन गई। तो सब्ज़ी अच्छे से बन गई है, अब इसमें ऊपर से हरा धनिया डाल दो तो और भी अच्छी लगेगी। साथ में बनाऊंगी रोटी। तो चलिए जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।